डियर फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे aloo lachha paratha, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। तो एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत अमेजिंग बनता है। और आप इसके अंदर चाहें तो आलू की जगह आलू के साथ चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ आलू की स्टफिंग डाली है, आप चाहें तो इसकी जगह चीज़ भी इसमें डाल सकते हैं। बहुत टेस्टी बनता है ये पराठा। तो मैंने इसको दही के साथ सर्व किया है और बटर लगा के सर्व किया है। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए बनाते हैं इस पराठे को। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक आटे की मोटी लोई ली है, क्योंकि laccha paratha बनाने के लिए आटा हमें थोड़ा ज़्यादा लेना होता है, तभी हमारे जो लच्छे हैं वो परफेक्ट बनते हैं। तो पहले हम इस लोई को बेल लेंगे बड़े आकार में, रोटी की तरह हमें इसका आकार बड़े आकार में हमें इसको बेलना है। आलू की स्टफिंग मैंने पहले से प्रिपेयर कर रखी है। जैसी भी स्टफिंग आप बनाते हो, जैसी भी स्पाइसी, वैसी ही स्टफिंग आप इसमें भर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो पहले हम रोटी को अच्छे से बड़े आकार में बेल लेंगे। तो रोटी जो है हमारी बेल चुकी है। अब हम इसमें लगाएंगे देसी घी। आप चाहें तो देसी घी की जगह ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। बहुत टेस्टी बनता है ये पराठा, खाने में बहुत अमेजिंग लगता है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा या किसी को बना खिलाइए तो वो भी आपकी तारीफ़ करेगा। बहुत अमेजिंग बनता है ये पराठा। तो अच्छे से हमने यहाँ पे देसी घी को लगा दिया है। अब इसको हम रोल करेंगे। आपको एक साइड पकड़ना है और इसको प्रॉपर रोल करते जाना है लास्ट तक। तो बस रोटी हमारी रोल हो चुकी है। अब एक नाइफ़ की मदद से हम इसको बीच से कट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने रोटी को अच्छे से कट कर लिया है। अब दोनों को हम अलग कर देंगे। अलग करने के बाद वापस से हम इस पे थोड़ा सा घी लगाएंगे। इसके लच्छों पे हम वापस से घी लगाएंगे थोड़ा थोड़ा सा दोनों पे। अब हम इनको रोल करेंगे। पहले हम एक को एक को लेंगे और उसको रोल करेंगे। इस तरीके से आपको उसको घुमाना है। घुमाते घुमाते लास्ट वाले को नीचे से जॉइन कर देना है। इस तरीके से हाथ से प्रेस कर दें, जो भी लच्छे निकले हों उनको हाथों से जॉइंट कर दें। इसी तरह दूसरे को भी हम बना लेंगे। बस हाँ, तो इसी तरह हमने दूसरे को भी बना लिया है। अब सूखा आटा डालते हुए आपको दोनों को बेल लेना है। पहले हम फर्स्ट को बेलेंगे, ज़्यादा प्रेस करके ना बेलें, हल्के हाथों से बेलें।
तो हमने इसको अच्छे से बेल लिया है और दूसरे आटे को भी हमने अच्छे से बेल लिया है। अब हम क्या करेंगे, हमने जो आलू की स्टफिंग बनाई है उस आलू की स्टफिंग को हम इसमें लगा रख देंगे। आलू की स्टफिंग मैंने पहले कढ़ाई में ऑयल डाला, ज़ीरा डाला, हरी मिर्ची डाली और बॉयल्ड आलू डाल दिए। उसके बाद इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और अमचूर पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के इसको हमने पाँच मिनट तक फ्राई कर लिया है। ये हमारे आलू का बेस है। आप जैसा भी स्टफिंग बनाते हो, जैसे भी आलू का बेस खाते हो, अनियन वगैरह यूज़ करते हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो आप इसमें कुछ भी स्टफिंग भर सकते हैं। आप इसमें चीज़ भी डाल सकते हैं। अगर बच्चों को चीज़ पसंद है तो आप इसमें चीज़ भी डाल के बना सकते हैं। बहुत टेस्टी बनता है ये पराठा। तो हमने दूसरे पराठे को इसके ऊपर से जॉइंट कर दिया है। ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो बस हम इसको तवे पे डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से गोल्डन एंड क्रिस्प होने तक हम इसको सेकेंगे। थोड़ा सा ऑयल डाल दें। ऑयल, घी, बटर जो भी आपके पास हो उससे आप इस पराठे को बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है। और इस पराठे को, ये पराठा इतना हैवी होता है कि एक खाने के बाद दूसरा बहुत मुश्किल हो जाता है खाना। तो बहुत टेस्टी भी होता है और बहुत काफ़ी हैवी भी होता है क्योंकि हम इसको मोटी लोई से बनाते हैं। अगर हम पतली लोई से बनाएंगे तो इसके लच्छे परफेक्ट नहीं बनेंगे। तो थोड़ा सा ऑयल हम इसके आगे पीछे दोनों तरफ लगा देंगे। एक बार हम फिर से इसको पलट देंगे तो आप देख पा रहे हैं कितने खूबसूरत लच्छे बने हैं हमारे। थोड़ा सा ऑयल ऊपर से इसमें भी लगा देंगे। अगर आप पराठे को घी से सेकेंगे तो बहुत अमेजिंग हमारा पराठा होता है। अगर अंदर आप इसको घी लगाएंगे तो आपके लच्छे बहुत ही अच्छे बनते हैं। बस हमारा जो पराठा है वो सीख करके परफेक्ट तरीके से रेडी हो गया है। ये बिल्कुल भी इसकी साइड नहीं खुलेगी, ये निकलेगा नहीं क्योंकि इसमें आलू पड़ी है, इसलिए बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो बस अब हम इसको प्लेट में सर्व कर लेंगे। बटर लगा के मैंने इसको सर्व कर लिया। आप देख पा रहे हैं कितने परफेक्ट लच्छे बने हैं और कितना टेस्टी लग रहा है, बिल्कुल कुरकुरा खस्ते जैसा हमारा ये अमेजिंग aloo paratha को हमने दही के साथ सर्व किया है। तो आप इसे दही, रायता किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, जिस चटनी के साथ, अचार के साथ भी खा सकते हैं। बहुत अमेजिंग लगता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और फॉलो करें हम इंस्टाग्राम, यूट्यूब एंड फेसबुक पे। प्लीज़ ट्राई करिए और मुझे फीडबैक में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए take care and bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट।